Hello students, welcome to newspaper reading article 11. We'll read another interesting article today. और हमारा आज के आर्टिकल का नाम है फ्रॉम हम्बल फंगाई, फंजाई भी बोलते हैं कुछ लोग, the promise of cleaner air in New Delhi this winter. ये आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में भी हाल ही में पब्लिश हुआ था। तो सबसे पहले तो डिस्कस करूंगा हम्बल का मतलब, टाइटल समझाने की कोशिश करूंगा। फंगाई फफूंदी को बोलते हैं, फंगस वर्ड से फंगाई आया, फंगाई प्लूरल है फंगस का। तो ये आर्टिकल हमें समझाया कैसे एक हम्बल फंगाई से एक उम्मीद मिल रही है क्लीनर एयर की न्यू दिल्ली में इन सर्दियों में। ये जो द प्रॉमिस वर्ड लिखा है ये, तो इस प्रॉमिस का इन द लिटरल सेंस मतलब वादा नहीं है कि फफूंदी हमसे वादा कर रही है कि साफ हवा होगी इस बार दिल्ली में, ऐसा कुछ नहीं है। द प्रॉमिस हियर मीन्स उम्मीद, होप। तो पूरे टाइटल का अगर मतलब निकाला जाए तो क्या है कि from humble fungi the promise of cleaner air in New Delhi this winter. तो हम्बल के तीन चार मतलब होते हैं। हम्बल, कोई व्यक्ति हम्बल है तो वो एरोगेंट नहीं है, बिल्कुल दिखावटी नहीं है बिल्कुल, एक तो ये मतलब हो सकता है। हम्बल का मतलब कॉमन भी हो सकता है, साधारण भी हो सकता है। तो अगर हम यहाँ अप्लाई करने की कोशिश करें तो एक सामान्य कॉमन सी फंगस की मदद से, कॉमन सी फंगाई की मदद से इस बार उम्मीद है कि दिल्ली की जो हवा रहेगी इस सर्दियों में वो कैसी रहेगी, क्लीनर, कंपैरेटिव डिग्री एडजेक्टिव की, और साफ रहेगी। ठीक है, तो ये हमारा टाइटल हुआ। आगे बढ़ते हैं। I A R I has developed, has developed present perfect tense. I A R I ने डेवलप किया है डीकम्पोजर। पहले डीकम्पोजर समझ लेते हैं, डीकम्पोज वर्ड से। हम्बल तो मैंने समझा ही दिया था अभी आपको, ये मीनिंग आप अपने नोटबुक में ऐड करेंगे। तो डीकम्पोजर जो है, डीकम्पोज वर्ब से आता है। डीकम्पोज का मतलब क्या है, व्हेन डेड प्लांट्स, ह्यूमंस और animals decompose, they change chemically and begin to rot. यानी कि कोई मृत पौधा है, इंसान है, जानवर है, जब वो डीकम्पोज होता है तो सड़ने लग जाता है। ठीक है, प्लांट्स के लिए ये चीज़ हम बोलते हैं खाद बनने लग जाता है, तो वहां से वर्ड आता है डीकम्पोजर। तो आई ए आर आई ने एक डीकम्पोजर कैप्सूल्स बनाए हैं, विच व्हेन, जो कि जब mixed in a water solution, जो कि जब मिक्स किए जाते हैं वाटर सोल्यूशन में, एंड स्प्रेड और स्प्रे किए जाते हैं on land, gets to work on paddy stubble. तो यहाँ पर एक हमको फ्रेज मिला to work on, to work on पे भी बात कर लेते हैं। वर्क ऑन के दो मतलब हैं, एक तो टू इन्फ्लुएंस यानी प्रभावित करना, और टू परसुएड का मतलब मनाना, यकीन दिलाना। तो टू यहाँ पर जो मीनिंग लागू हो रहा है वो है इन्फ्लुएंस करना, प्रभावित करना, प्रभाव डालना, असर डालना। तो यहाँ पर जो मतलब निकलता है वो क्या कि आई ए आर आई ने डीकम्पोजर कैप्सूल जो है डेवलप किए हैं, जो कि जब मिक्स किए जाते हैं पानी के सोल्यूशन में, स्प्रे किए जाते हैं लैंड पे, तो क्या करते हैं वो पैडी स्टबल पे वर्क ऑन करते हैं, पैडी स्टबल पे प्रभाव डालते हैं।
अब पैडी स्टबल क्या होता है वो भी देख लेते हैं। स्टबल वर्ड का मतलब देख लेते हैं। स्टबल के दो मतलब होते हैं। पहला मतलब तो वो दाढ़ी को बोलते हैं स्टबल, छोटी छोटी दाढ़ी आ जाती है। स्टबल का दूसरा मतलब क्या है? Stubble consists of the short stalks, stalks डंडियों को बोलते हैं, ठूंठ को बोलते हैं, which are left in fields after corn और wheat has been harvested. एक फसल के बाद जब फसल कट जाती है तो खेत में जो डंडियां लगी रह जाती है, ठूंठ जिसको हम बोलते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं? स्टबल बोलते हैं। तो यहाँ पर ये जो है डिकम्पोजर है, ये जब लैंड पे डाल दिया जाता है तो ये किस पे काम करता है? वो जो स्टबल, वो जो ठूंठ, वो जो डंडियाँ किसकी, गेहूं की हो सकती हैं और मक्के की हो सकती हैं, रह जाती हैं, उन पे काम करके उनको क्या करता है? Softening, softening and decomposing it to the extent it can mix with soil and act as compost. तो ये जो डिकम्पोजर पानी में मिला के जब स्प्रे करा जाता है, एक सोल्यूशन में मिला के जब स्प्रे किया जाता है, तो वो पैडी स्टबल पे काम इस तरीके से करता है कि उसको सॉफ्ट कर देता है, डिकम्पोज कर देता है, सड़ा देता है, खाद बना देता है, टू द एक्सटेंट, इस हद तक कि वो मिक्स हो सकती है सॉइल के साथ और क्या काम कर सकती है? कंपोस्ट का काम कर सकती है, खाद का काम कर सकती है। Theoretically at least it does away with the reason farmers set fire to fields ahead of the rabi sowing. Theoretically का मतलब कागज पे ही मान लें, अगर अगर प्रैक्टिकली ना भी आप समझें अभी, तो ये जो है इट डज अवे विद, फिर से फ्रेजल वर्ब आया हमारे सामने, टू डू अवे विद। देखते हैं डू अवे विद का मतलब एग्जाम में बहुत कॉमन है। When we do away with something तो उसको हम क्या कर देते हैं? रिमूव कर देते हैं। To put an end to it, खत्म कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं, गेट रिड ऑफ, उससे छुटकारा पा लेते हैं। तो यहाँ पर क्या मतलब हुआ कि थ्योरेटिकली अगर ये चीज़ यूज होती है तो ये जो है हम छुटकारा पा लेंगे किससे? उस कारण से, द रीजन, उस कारण से जिसकी वजह से फार्मर्स सेट फायर, फार्मर्स आग लगाते हैं किसको? अपने फील्ड्स में। किससे पहले? राबी के सीजन से पहले, राबी की फसल जो है बोने से पहले वो आग लगाते हैं। तो बेसिकली होता क्या है स्टूडेंट्स कि जो खेत है, तो खेत में क्या होता है कि एक फसल खत्म हुई और दूसरी फसल की बुआई से पहले किसान क्या करते हैं, वो जो जो ठूंठ लगे रहते हैं, डंडियाँ लगी रह जाती हैं पिछली फसल की, तो उस पर आग लगा देते हैं, जिसकी वजह से पूरे नॉर्थ इंडिया में इस समय पॉल्यूशन की बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो रही है। तो अब क्या हुआ है कि आई आर आई ने एक सोल्यूशन निकाला है कि एक ये कैप्सूल्स मिला के एक सोल्यूशन में अगर उस खेत में डाल दिए जाएंगे तो वो ऑटोमेटिकली जो ठूंठ या वो डंडियाँ लगी हुई हैं वो क्या बन जाएंगी, वो खाद का रूप ले लेंगी और किसान को फिर खेत में आग लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आगे बढ़ते हैं, इतने सारे वर्ड्स हैं, इनको आप ऐड कर लेंगे अपनी Vocabulary में। Paddy stubble burning season is here, तो ये जो पैडी स्टबल जलाने का जो सीजन है ये यहाँ पर आ गया। And satellite remote sensing data from the Indian Agriculture Research Institute show, और सैटेलाइट से मिलने वाला जो डेटा है जो कि इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट से मिलता है हमें, वो दिखाता है, क्या दिखाता है? A five fold increase in the number of farm fires. Five fold हो गया पांच गुना, एक पांच गुना इंक्रीज किसमें?
फार्म फायर्स की संख्या में, खेतों में आग लगाने की संख्या में, कहाँ पे? पंजाब में, हरियाणा में, उत्तर प्रदेश में। During the first six days of October compare to the corresponding dates in 2009। और ये पहले छह दिन का ही आंकड़े हैं, अक्टूबर के पहले छह दिन के आंकड़े अगर देखें और इसको कंपेयर करें अगर पिछले साल अक्टूबर 2019 के अक्टूबर से, तो इसमें हमको कितना इंक्रीज दिख रहा है? पांच गुना इंक्रीज दिख रहा है। और किसमें मिला ये जानकारी हमें? जो आंकड़े मिले हमें आई ए आर आई के रिमोट सेंसिंग डेटा से। वाइल दिस इनिशियल स्पाइक, जबकि हालांकि ये जो इनिशियल स्पाइक है, इनिशियल का मतलब शुरुआती, स्पाइक का यहाँ पर जो तीव्र उछाल, देखो स्पाइक जो है ना किसको बोलते हैं? शूल को भी बोलते हैं, नोकीली कील को भी बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर शूल जो है उछाल की बात हो रही है कि ये जो शुरुआती उछाल है माइट फ्लाइट फ्लैटन, शायद ये आगे जाके फ्लैट हो जाए, ये जो उछाल आया है शायद कम हो जाए in the coming days. The SAFAR India short range forecast on Thursday said, ये किसी प्रकार का एक फोरकास्ट है, भविष्यवाणी है सफर के नाम से। तो इस भविष्यवाणी ने क्या कहा? The overall A Q in Delhi, A Q का मतलब यहाँ पर हो गया एयर क्वालिटी की, जो ओवरऑल एयर क्वालिटी है दिल्ली में was in the higher end moderate category, वो हायर एंड मॉडरेट कैटेगरी में थी, एंड वॉज फोरकास्ट, और उस पर भविष्यवाणी की गई at the higher end of moderate to poor category for October nine. और अक्टूबर नौ को ये कहा गया कि वो जो है मॉडरेट से कौन सी कैटेगरी में आ जाएगी, वो पुअर कैटेगरी में आ जाएगी। तो आठ अक्टूबर को वो मॉडरेट कैटेगरी में थी, हायर एंड मॉडरेट कैटेगरी में, और नौ अक्टूबर को ये भविष्यवाणी की गई कि वो किस में आ जाएगी, वो मॉडरेट टू पुअर कैटेगरी में आ जाएगी। The burning of paddy stubble, paddy stubble का ये जो जलाना है, left in the fields after harvest, जो कि स्टबल फील्ड्स में रह जाता है कटाई के बाद, has been a cause of concern, ये एक कॉज ऑफ कंसर्न रहा है। कॉज ऑफ कंसर्न का मतलब चिंता का कारण रहा है for the past several years, पिछले कई वर्षों से, एज इट कंट्रीब्यूट्स, एज यहाँ पर है बिकॉज, क्योंकि ये कंट्रीब्यूट करता है, ये योगदान देता है किसमें, to air pollution in the northern Gangetic plains, northern Gangetic plains में होने वाले पोल्यूशन में, and its already polluted cities like Delhi, और जो पहले से ही प्रदूषित शहर है जैसे कि दिल्ली, तो उसमें ये प्रदूषण का बड़ा योगदान देने वाला कारण है। क्या? Burning of paddy stubble. Paddy किसको बोलते हैं? चावल। तो चावल का जो ठूंठ रह जाते हैं, चावल का जो पिछला पौधे का बचा हुआ अंश रह जाता है, उसको जलाना बड़ा योगदान देता है किसमें? पॉल्यूशन में, किसमें? दिल्ली जैसे शहरों में। It is a common practice, ये एक आम प्रथा है इन अक्टूबर एंड नवंबर, जो कि अक्टूबर और नवंबर के महीने में देखने को मिलती है, अक्रॉस नॉर्थ वेस्ट इंडिया। कहाँ पर? नॉर्थ वेस्ट इंडिया में, बट प्राइमरीली, लेकिन मुख्यतः कहाँ पे? पंजाब में, हरियाणा में एंड उत्तर प्रदेश में, to quickly clear crop residue. और यहाँ पर क्या देखने को मिलता है कि जल्दी से क्रॉप रेजिड्यू को हटाने के लिए, टू क्विकली के, के लिए की वॉइस है कि जल्दी से क्रॉप रेजिड्यू को हटाने के लिए। अब रेजिड्यू का मतलब देख लेते हैं। अ रेजिड्यू ऑफ समथिंग, किसी चीज़ का रेजिड्यू जो होता है इज अ स्मॉल अमाउंट, एक छोटा सा जो है अमाउंट है दैट रिमेन्स, जो रह जाता है after most of it has gone, यानी बचे कुचे भाग को हम क्या बोल सकते हैं, रेजिड्यू बोल सकते हैं। तो यहाँ पर क्या देखा जा रहा है कि पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में जल्दी से क्रॉप रेजिड्यू को हटाने के लिए, जो बचे हुए अंश है पौधे के, उसको हटाने के लिए फ्रॉम देयर फार्म फील्ड्स, अपने फार्म फील्ड से before planting the rabi wheat crop, rabi की फसल बोने से पहले ये जो चलन है ये देखा जाता है पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में कि वो जो पैडी स्टबल है उसको क्या कर दिया जाता है, उसको जला दिया जाता है। Several solutions have been proposed, कई सोल्यूशन जो हैं प्रस्तावित किए गए हैं, पैसिव है, हैव बीन और third form, over the years, पिछले कुछ वर्षों में, टू टैकल द इशू। एक फ्रेज आया टू टैकल द इशू, जिसका मतलब है इशू से निपटने के लिए, प्रॉब्लम से निपटने के लिए। द मोस्ट रिसेंट वन, जो सबसे हाल ही का है, which has been billed as a game changer, जिसको ये बोला गया कि ये गेम चेंजर होगा। अब गेम चेंजर वो होता है जो स्थिति को ना पलट फेर कर दे, स्थिति बदल दे। इफ फाउंड सक्सेसफुल, तो इसको बोला गया कि अगर ये सक्सेसफुल हुआ तो ये क्या होगा, ये गेम चेंजर होगा, यानी जो अभी पॉल्यूशन की स्थिति हो रही है ये उसको पलट देगा। और उसका नाम क्या है, उसका नाम है is the Pusa decomposer capsule developed by IARI, और उस वो है Pusa decomposer कैप्सूल जो कि आईएआरआई द्वारा डेवलप किए गए हैं। फिर सवाल उठता है what is the Pusa decomposer, होता है क्या है ये Pusa decomposer? It is essentially a fungi based liquid solution. तो ये क्या है, ये मुख्यतः एक फंगाई, फफूंदी बेस्ड लिक्विड सोल्यूशन है दैट कैन सॉफ्टन, जो कि सॉफ्ट कर सकता है हार्ड स्टबल को, जो मजबूत और कठोर डंडियां होती हैं उनको ये क्या कर सकता है, ये सॉफ्ट कर सकता है टू द एक्सटेंट, उस हद तक that it can easily be mixed, कि वो आसानी से मिक्स की हो सकती है किससे, विद सॉइल, सॉइल से in the field to act as compost, और काम कर सकती है कंपोस्ट का, खाद का। This would then rule out, ये फिर रूल आउट कर देगा the need to burn stubble. Rule out समझते हैं पहले, जब भी हम किसी चीज को रूल आउट करते हैं, if you rule out a course of action, an idea और a solution, you decide that it is impossible और अनसूटेबल। किसी भी चीज को जब आप रूल आउट करते हो तो आप ये डिसाइड करते हो कि ये अनुचित है या करना इम्पॉसिबल है या इसको नहीं किया जाना चाहिए। ये रूल आउट करने का मतलब है। मान लीजिए कोई प्रॉब्लम है और आपने उसको सोल्यूशन दिया और सामने वाले ने आपका सोल्यूशन को रूल आउट कर दिया, तो उसने क्या बोला, ये नहीं हो सकता, ये नहीं कर सकते, ठीक है। तो अगर इसको अप्लाई करते हैं तो क्या बोलेंगे, पूजा कंपोज, Pusa decomposer अगर यूज होता है तो this would then rule out, तो ये रूल आउट कर देगा। क्या कर देगा, जो आवश्यकता है स्टबल जलाने की, उस आवश्यकता को ये रूल आउट कर देगा, उसकी आवश्यकता खत्म कर देगा।
And also help in retaining, और मदद करेगा रिटेन करने में। रिटेन का मतलब किसी चीज को बनाए रखने में। क्या? द एसेंशियल माइक्रोब्स, जो जरूरी माइक्रोब्स हैं, एंड न्यूट्रिएंट्स हैं, और जो पोषक तत्व हैं इन सॉइल, सॉइल में, दैट आर अदरवाइज, जो कि नहीं तो क्या होता है, डैमेज हो जाते हैं when the residue is burned. तो होता क्या है कि जब वो ठूंठ जलाई जाती है चावल की, या वो लकड़ी जो है, या वो जो, अ, स्टेम है वो जलाई जाती है चावल की, तो जो सॉइल के पोषक तत्व हैं, माइक्रोब्स है, वो भी उसके साथ जल जाते हैं। लेकिन अगर Pusa decomposer यूज होगा तो जो सॉइल के पोषक तत्व हैं वो भी बच जाएंगे। रूल आउट और रिटेन का मीनिंग है, आप इसको ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how long does it take for the decomposer to work? क्या समय लगता है डिकम्पोजर को काम करने में? The window of time required for the solution to work, which is currently the main concern for farmers, is around 20 to 25 days as per the IARI. यानी कि विंडो का मतलब है रेंज, विंडो का मतलब खिड़की नहीं है, विंडो का मतलब है रेंज। जो रेंज है समय की, जो रिक्वायर्ड है समय जिसकी आवश्यकता होती है इस सोल्यूशन को काम करने के लिए, जो कि करंटली चिंता का विषय है, कॉज ऑफ कंसर्न है फार्मर्स के लिए, वो है 20 से 25 दिन। तो IARI कहती है कि इस सोल्यूशन को जब आप अपने खेत में स्प्रे कर देते हो तो 20 से 25 दिन चाहिए कि वो जो ठूंठ थी वो किस में कन्वर्ट हो जाए, वो खाद में कन्वर्ट हो जाए, सड़ के। फार्मर्स आर्ग्यू, फार, फार, आर्ग्यू का मतलब यहाँ पर फार्मर्स विरोध कर रहे हैं इस बात का, क्या कहते हुए, that this window is too long for them, कि ये जो रेंज है ये तो बहुत ज़्यादा लंबी है उनके लिए, जरूरत से ज़्यादा लंबी है। एज दे आइडियली वेट, क्योंकि आदर्श रूप से, रूप से वो कितना वेट करते हैं, अबाउट अ वीक और 10 डेज की, वो तो 10 ही दिन वेट करते हैं, हफ्ता ही वेट करते हैं। After harvesting the non basmati variety of rice, ये जो नॉन बासमती राइस की जो कटाई के बाद ये तो 10 ही दिन वेट करते हैं, विच लीव्स हार्ड स्टबल, जिसके बाद ये जो है मजबूत जो है ठूंठ रह जाते हैं खेत के अंदर। To sow the wheat crop, और वो सिर्फ कितना वेट कर रहे हैं वीट क्रॉप को बोने के लिए, सिर्फ 10 दिन वेट कर रहे हैं। तो ये किसान कह रहे हैं। IARI scientist however से, लेकिन IARI scientist क्या कहते हैं, that farmers do not necessarily have to plant the next crop in a rush. वो कहते हैं कि फार्मर्स को ना जरूरी नहीं है, नेसेसरली मतलब जरूरी नहीं है कि वो प्लांट करें अगला क्रॉप जल्दी में। इन अ रश एक फ्रेज हो गया, इसका मतलब हो गया जल्दीबाजी में। And that 20-25 days is enough waiting time, और 20-25 दिन जो है पर्याप्त वेटिंग टाइम होता है। यानी कि IARI कह रहा है कि आप 20-25 दिन रुक जाओ, क्यों 10 दिन बाद आप लगा रहे हो। How is the decomposer to be used by farmers, तो ये डिकम्पोजर जो है to be used passive expression है, कैसे इस्तेमाल किया जाना है, किया जाने को है फार्मर्स के द्वारा।
There are seven strains of fungi that I A R I has identified. Strains का मतलब आप समझ लीजिए प्रकार, सात प्रकार के जो है फंगाई हैं जो आई ए आर आई ने आइडेंटिफाई करे हैं आफ्टर रिसर्च, रिसर्च के बाद, विच हेल्प, जो मदद करते हैं in rapid breakdown of the hard stubble. जल्दी से ब्रेक डाउन करने का मतलब यहाँ पर सॉफ्ट बनाने के लिए वो जो स्टबल रह जाती है फील्ड में उसको, तो सात प्रकार के फंगाई जो है आई ए आर आई ने आइडेंटिफाई करे। These seven strains of fungi are packed into four capsules. ये जो सात स्ट्रेन है फंगाई के, इनको चार कैप्सूल में पैक करा जाता है, बांध दिया जाता है, which cost about twenty per pack of four, जो कि लगभग ये जो चार कैप्सूल का पैकेट है वो बीस रुपए का पड़ता है। But there is a process, परंतु एक प्रक्रिया है फॉर डेवलपिंग, डेवलप करने के लिए the liquid solution, liquid solution को from these capsules which can take about four to five days, in capsule से, और ये प्रक्रिया ले सकती है चार से पाँच दिन। इट स्टार्ट्स विथ, प्रक्रिया कैसे शुरू होती है, with boiling twenty five litres of water, प्रक्रिया शुरू होती है पच्चीस लीटर पानी उबालने से, मिक्स्ड विद, जिसमें मिक्स किया जाता है एक सौ पचास ग्राम जैगरी, विच साइंटिस्ट से, जो साइंटिस्ट कहते हैं जैगरी गुड़ की वैरायटी हो गई, गुड़ हो गया, विच से साइंटिस्ट से हैज प्रॉपर्टीज, जिसमें साइंटिस्ट कहते हैं जिसमें गुणवत्ता है किस चीज की, that help in multiplication of fungi, जिससे मदद मिलती है उस फंगस को मल्टीप्लाई होने में। आफ्टर दिस, इसके बाद मिक्स हैज कूल्ड, इस ये जो सोल्यूशन जो जब ठंडा हो जाता है उसके बाद 50 ग्राम्स ऑफ बेसन और ग्राम फ्लावर इज एडेड, जो उसमें 50 ग्राम बेसन डलता है to it along with four Pusa decomposer capsule, और चार Pusa decomposer कैप्सूल डल जाते हैं उसके साथ साथ। This solution is then covered, इस सोल्यूशन को फिर कवर कर दिया जाता है, इज कवर्ड पैसिव, तब कवर कर दिया जाता है with a thin piece of cloth, एक पतले से कपड़े से, and left in a dark room for four days, और एक अंधेरे कमरे में छोड़ दिया जाता है चार दिन तक। ऑन द फोर्थ डे, चौथे दिन, a thick growth of fungi will be seen, चौथे दिन एक मोटी परत फंगस की विल बी सीन यानी देखी जाएगी on the top of the solution, solution के ऊपर, तरल के ऊपर। This has to be mixed, इसको मिक्स किया जाना होता है वेल, अच्छे से, एंड देयर आफ्टर, और उसके बाद the solution is ready for use, solution इस्तेमाल के लिए तैयार होता है। जिसने एक्टिव पैसिव अच्छे से पढ़ा ना, ये सारे to be mixed, has to be mixed, तो ये सारे जो है ना उसको समझ आएंगे ये वाली सारी चीजें। What is the dose of decomposer that has to be used, क्या डोज है इस डिकम्पोजर की जो इस्तेमाल करनी होती है। अब 25 लीटर सोल्यूशन इज एडवाइजेबल, राय दी जाती है 25 लीटर सोल्यूशन के लिए for use in 1 hectare of land, जो कि इस्तेमाल होगा एक हेक्टेयर लैंड में, after being mixed with 500 litres of water, 500 litre पानी के साथ मिलाए जाने के बाद। इट कैन बी स्प्रेड, उसको स्प्रे किया जा सकता है over the field and left to do its work, और छोड़ दिया जाता है अपना काम करने के लिए।
I A R I scientist explain, I A R I scientist ने एक्सप्लेन किया, समझाया that the decomposer will work even in fields, decomposer काम करेगा उन फील्ड्स में भी, ये इवन की वॉइस है, उन फील्ड्स में भी where stubble has not been finally chopped, जहां पर वो जो ठूंठ है, वो जो लकड़ी है, वो जो स्टेम है, उसको अच्छे से चॉप नहीं किया गया, उसको काटा अगर नहीं गया है, किससे, super straw management system machine से। एक मशीन है जो किसान खेत में इस्तेमाल करता है, जिसमें वो जो ठूंठ रह जाती है, लकड़ी रह जाती है, वो मशीन फिरा के पूरे खेत में उसको थोड़ा चॉप कर दिया जाता है, पतला कर दिया जाता है। तो साइंटिस्ट कहते हैं कि अगर आपने उसको मशीन से काटा भी नहीं है ना ठूंठ को, तब भी ये जो आप स्प्रे करोगे काम करेगा। The super S M S, S M S उस मशीन का नाम है, इज अटैच्ड, उसको अटैच किया जाता है विद अ कंबाइन हार्वेस्टर, एक हार्वेस्टर मशीन के साथ, टू कट पैडी स्टबल, जिसको इस्तेमाल किया जाता है पैडी स्टबल को काटने के लिए। पैडी मतलब चावल, स्टबल मैं बार बार बता रहा हूँ ठूंठ को बोलते हैं। इनटू स्मॉल पीसेस, छोटे पीसेस में काटने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। एंड स्प्रेड इट यूनिफॉर्मली, और उसको फैला दिया जाता है। यूनिफॉर्मली का मतलब एक यूनिफॉर्म तरीके से मैदान में। This in itself is a stubble management process, ये अपने आप में एक स्टबल मैनेजमेंट प्रक्रिया है। As chopped stubble can be removed from the field, क्योंकि जो कटी हुई स्टबल है उसको मैदान से हटाया जा सकता है, कैन बी रिमूव्ड, और wheat can be sowed in the field, या वीट को बोआ जा सकता है मैदान में, even without removing the chopped stubble, बिना चॉप्ड स्टबल को हटाए हुए भी। यानी कि जो किसान ने एसएमएस मशीन के द्वारा ठूंठ को काटने के लिए इस्तेमाल करा है, तो किसान के पास ना विकल्प है कि या तो वो कटी हुई ठूंठ को वो हटा दे मैदान में से और फिर गेहूं बोए, या उसके पास विकल्प है कि उसी के ऊपर ही वो क्या बो सकता है, गेहूं बो सकता है। However, not all farmers currently have this machine, सारे फार्मर्स के पास ये जो मशीन नहीं होती है। विच इज ऑफर्ड, जिसको ऑफर किया जाता है पचास परसेंट सब्सिडी पे इंडिविजुअल फार्मर्स को। तो सबके पास अभी जो है ये मशीन नहीं है, लेकिन इसको ऑफर किया जाता है पचास परसेंट सब्सिडी पे इंडिविजुअल फार्मर्स को। अबाउट द डिकम्पोजर, अगर डिकम्पोजर की बात करें, I A R I scientist have also said, I A R I scientist ने ये भी कहा है that farmers do not necessarily have to wait, कि फार्मर्स को जरूरी नहीं है वेट करना for the entire twenty twenty five day window, पूरे बीस पच्चीस दिन के जो रेंज है उसके लिए रुकने की जरूरत नहीं। कौन से बीस पच्चीस दिन की बात हो रही है? स्प्रे करने के बाद जो बीस पच्चीस दिन है, तो फार्मर्स को जरूरी नहीं है उतना रुकना। Before getting to work on the field, यानी उनको जरूरी नहीं कि बीस पच्चीस दिन वो रुके फील्ड में काम करने से पहले। दे कैन स्टार्ट प्लोइंग, वो हल जोतना शुरू कर सकते हैं, एंड प्रिपेयरिंग द लैंड, और लैंड को प्रिपेयर करना शुरू कर सकते हैं ten fifteen days after spraying the decomposer. Decomposer spray करने के दस पंद्रह दिन के बाद ही वो ये काम शुरू कर सकते हैं।
आगे बात हो रही है how is this technology being used, ये टेक्नोलॉजी कैसे इस्तेमाल की जा रही है। Union environment minister Prakash Javadekar has said, तो हमारे यूनियन मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर ने क्या कहा है, that the decomposer will be used, ये डिकम्पोजर यूज किया जाएगा, will be used passive on a trial basis, trial basis पे दिस ईयर, इस वर्ष कहाँ कहाँ पे, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और दिल्ली में। मिनिस्ट्री ऑफिशियल्स है, मंत्रालय के जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने ये भी कहा the technology would be used, फिर से would be used passive, technology use की जाएगी over hundred hectares of land in Punjab, लगभग 100 हेक्टेयर लैंड पे पंजाब में, हरियाणा में, 800 हेक्टेयर दिल्ली में और 10,000 हेक्टेयर उत्तर प्रदेश में। Which they said has been experimenting, जो कि उन्होंने कहा कि एक्सपेरिमेंट करते आ रहे हैं with the similar technology over the last three year. तो ये विच किसके लिए यूज हुआ, ये उत्तर प्रदेश के लिए यूज हुआ कि उत्तर प्रदेश जो है इस टेक्नोलॉजी के साथ एक्सपेरिमेंट ऑलरेडी करता आ रहा है पिछले 3 सालों से। तो इसीलिए आप देखोगे सबसे ज़्यादा जो ये कहाँ पे अप्लाई होगा, कि उत्तर प्रदेश में 10,000 हेक्टेयर लैंड पे ये जो है टेक्नोलॉजी ट्रायल बेसिस पे भी काम करके देखी जाएगी। IARI has been conducting experiments, तो IARI जो है एक्सपेरिमेंट कंडक्ट करता रहा है, हैज बीन का मतलब पहले से लेकर अब तक की बात हो रही है, for a year and a half, लगभग 1.5 वर्ष से किस, और ये एक्सपेरिमेंट किस पे करता रहा है, वो डिकम्पोजर को लेकर एक्सपेरिमेंट करता रहा है। The technology was licence, technology को लाइसेंस दिया गया था किस चीज़ के लिए, फॉर कमर्शियल यूज के लिए, किसको, टू फोर कंपनी, 4 कंपनियों को जो है इसका लाइसेंस दिया गया था इस्तेमाल करने के लिए इन 2019, 2019 में, and two other companies in 2020, और दो और कंपनी को जो है इसका लाइसेंस दिया गया है 2020 में, यानी कि वो कंपनियां क्या करेंगी, कैप्सूल तैयार करेंगी। Delhi has started preparing the solution with help from IARI, Delhi ने इस सोल्यूशन का जो है प्रिपेयर करना शुरू कर दिया है IARI की मदद से, and would begin spraying it, और वो इस्तेमाल करेंगे इसको स्प्रे करना ओवर फील्ड्स, मैदानों में, अक्टूबर 11 ऑनवर्ड, 11 अक्टूबर से। Chief minister Arvind Kejriwal has said, chief minister Arvind Kejriwal ने कहा है the technology is inexpensive, inexpensive का मतलब सस्ता, चीप, नॉट कॉस्टली, तो टेक्नोलॉजी जो है सस्ती है एज द होल प्रोसेस, क्योंकि जो पूरी प्रक्रिया है from development, transport and spraying of decomposer, development यानी इस डिकम्पोजर की विकसित करने से लेके ट्रांसपोर्ट करने तक, स्प्रे करने तक जो है is costing the government only rupees twenty lakh. ये सिर्फ सरकार को इसमें कितने पैसे लग रहे हैं, सिर्फ 20 लाख रुपए लग रहे हैं। क्या क्या करने में, टेक्नोलॉजी विकसित करने में, उसको ट्रांसपोर्ट करने में और स्प्रे करने में।
The result from trials, trials के जो नतीजे हैं दिस ईयर, इस वर्ष, वुड गिव एन आंसर, वो जवाब देंगे टू द इफेक्टिवनेस। किस बारे में जवाब देंगे वो कि क्या कुशलता, इफेक्टिवनेस का मतलब कितनी कुशल रही है technology, of the technology and decide, और डिसाइड करने में मदद करेंगे वेदर इट्स यूज, कि क्या इसका use would be scaled up, क्या इसका यूज स्केल अप करा जाएगा फ्यूचर में। स्केल अप फ्रेज है, स्केल अप का मतलब टू इंक्रीज। तो ये जो रिजल्ट मिलेंगे ट्रायल से वो जो है जवाब देंगे क्या कुशलता है इस टेक्नोलॉजी की, और निर्णय लेने में मदद करेंगे कि क्या इसके इस्तेमाल को स्केल अप करा जाएगा फ्यूचर में या नहीं करा जाएगा। ठीक है, ये आर्टिकल पूरा होता है। तो देखो नॉलेज भी बड़ी, वोकैब भी इतने सारे मिल गए, इनएक्सपेंसिव, स्केल अप, दुनिया भर के वर्ड्स हैं। डिकम्पोजर का मतलब समझ आ गया आपको क्या होता है, स्टबल किसको बोलते हैं। हर वर्ष ये प्रॉब्लम होती है, अखबारों में आता है कि पैडी स्टबल जला रहे हैं, वीट का स्टबल जला रहे हैं। तो अब क्या होता है, जो इग्नोरेंट व्यक्ति है ना, जिसको स्टबल नहीं पता, उसके लिए वो खबर है। अब मीनिंग समझ आ रहा है कि स्टबल किसको बोलते हैं। रबी की फसल के बाद, एक फसल के बाद जब दूसरी फसल के लिए होता है तो जो ठूंठ रह जाती है या पौधे के अवशेष रह जाते हैं उसको जला देता है किसान, तब दिक्कत होती है। तो ये सारी बातें एक आर्टिकल से समझ आई। वर्ड्स भी आपने बहुत सारे सीखे। तो स्टूडेंट्स आपको पता है क्या करना है, repeat the article, repeat the video, article को लिंक जो मैं भेजता हूँ उसमें भी जाके पढ़ो, तो ऑटोमेटिकली सारे वर्ड्स आपके क्या हो जाएंगे, अब्जॉर्ब हो जाएंगे, और वर्ड्स को अपने नोट्स में ज़रूर ऐड करेंगे। ठीक है, तो मेरी तरफ से इस वीडियो में इतना ही। We'll meet again with another interesting article. Thank you.